उत्तर प्रदेश में प्राथमिक सिक्षक भरती की तयारी करने वाले सभी अभिर्थियों का स्वागत करता है दमाश्टर आपका अपना यूटूब चैनल तो एक बार पुना हम आपके सामने सुपर्टेट का प्रेक्टिस सेट लेकर उपस्तित हैं ये हमारा टोटल 128 नंबर का प्रेक्टिस सेट है अगर इससे पहले के प्रेक्टिस सेट आप लोगों ने सॉल्व नहीं किये हैं तो उनकी प्लेलिस्ट बढ़ाई गई है जिसका लिंक डिस्क्रिस्टिन बॉक्स में दिया गया है वहां से जाकर आप पुराने प्रेक्टिस से हैं तो भया यदि आपको सरकारी अध्यापक बनना है तो अधिक सधिक मात्रा में सुपर्टेट का प्रेक्टिस सेट लगाना ही पड़ेगा और हां यहां पर एक समय बिवाद चला है बियड और बिटी सी का तो सुप्रिम पोर्ट ने प्रात्मिक सिक्षक भरती से बियड क नहीं करेंगे उसके लिए अलग से वीडियो बनाई गई है तो आप चाहें बेट के अभ्यरती हों चाहें बीटी सी के अभ्यरती हैं इस प्रेक्टिस सेट को जरूर से जरूर लगाईए अगर बीटी सी के अभ्यरती है तो यह प्रेक्टिस सेट आपके लिए बहुत ही जर भिन्न है तो यह है भिन्नता किस पर आदारित है। दूसरा ओप्सन बिल्कुल राइट होगा बालक को। होता है। चौता प्सन है सहसा वस्ता में सिसू सबसे अधिक किस विदी से सीखता है। तो इसमें पहला ओप्सन है अनुकरण विदी, दूसरा व्यक्षान विदी, तीसरा प्रदर्शन विदी और चौता है गीत पिर्णाली। तो सहसा वस्ता में जो सबसे अधिक सीखता है वो सीखता है अनुकरण विदी से। पांचमा प्रशन है किसोरा वस्ता सहसा वस्ता की पुनार विर्थी होती है। पिर्शन संग्या 5 में आप राइट आंसर तीसरा लगाएंगे जोंस का। पिर्शन संग्या 6 बहुती सरल पिर्शन आपको पता है इसका सही आंसर। पिर्शन क्या है कि सामान प्रोस में XY गुण सूत्र होते हैं जबकि सामान मैलाओं में होते हैं एक्स एक्स गुण सूत्र एक्स बाई बाई गुण सूत्र ट्रिपल एक्स गुण सूत्र या एक्स गुण सूत्र तो सही आंसर आप बताने की कोशिस करेंगे कमेंट में बताएंगे जरूर और आंसर यहाँ पर आपको पता ही है एक्स एक्स गुण सूत्र ठीक है साथमा प्रिशन है बुद्धी समावेश करती है अब सारी चिंतन का दूसरा प्रिशन है अभी सारी चिंतन का तीसरा है विचार सिल चिंतन का चोथा है समा लेचित चिंतन का साथमा प्रिशन दूसरा प्रिशन राइट होगा अब सारी चिंतन का आटमा पिर्षन है बोल्स और कॉफ मैन के अनुसार परतसाहन होता है दो प्रिकार का दूसरा ओप्सन है तीन प्रिकार का तीसरा है चार प्रिकार का चौथा है पांस प्रिकार का बहुती सरल पिर्षन परतसाहन के बारे में पूछा गया है जो प्रकार का होता है, बताएंगी कौन-कौन से प्रकार है पर्तोसान के नमा पिर्शन देख लेते हैं, बालक उसी बातावरण में सीख सकते हैं जहां उन्हें खेलने का मौका मिले, दूसरा है उन्हें मित्र बनाने का मौका मिले फिरिशुर मात्रा में हो नमा पिर्शन आपकी सामने और तीसरे बिलकुल राइट आंसर होगा उनके अनुपभु एवबन भावनों को ओचित स्थान मिले दसमा पिर्शन देखेंगे पावलाव ने अपने सिद्धान्त की पुष्टी के लिए किस जानबर पर प्रियोग किया बिल्ली, कुट्टा, चुहा या बंदर तो दूसरा ओप्सन आप राइट लगा देंगे आपको पताई है पावलाव ने कुट्टे पर क्या गराता प्रियोग किया था ग्यार्मा प्रिशन निम विद्ध्यार्तियों में अभी प्रियोडना विक्सित करने के लिए एक सिख्षक को क्या करना चाहिए विद्ध्यार्तियों के समों के अप्राय लग्ष रखना चाहिए दूसरा है नई तक्नीकी और नई विद्यों का प्रियोग करना चाहिए अबसक्ता वाले बच्चों को पढाने के लिए निम लिखत मैं से कौन सी भी हू रचना अधिक उप्युकत है अधिकतम बच्चों को संवलिप करते हुए कख्षा में चर्चा करना तूसरा विध्यार्तिकों संवलिप करते हुए अध्यापक द्वारा निर्देशन तीसरा सह सही आंसर तीसरा होगा सही सरकारी अधिगम तथा पियर ट्यूरिंग यानिकी सहे पार्डियो द्वारा अनू सिक्षान तेर्मा प्रिशन एक समस्या को मूल रूप मूल एवम अविसारी समाधानों के साथ करने की योगता निमलिकित में से किसकी एक प्रात्मिक विसेचता है आधिगम अस्तक्ता वाले बच्चों की एहम केंदरित बच्चों की स्रजनात्मक बच्चों की या छतिग्रेश्ट बच्चों की तेर्मा प्रिशन है और राइट आलसर पीस्टा होगा स्रजनात्मक बच्चों की प्रिशन संग्या 14, एक बावर्ची खाना पकाते समय, खाने को चकता है तो बहे खाली समान है, यहाँ पर खाली है, इस्थान की के समान है शीखने का आकलन, शीखने के लिए आकलन, शीखने के रूप में आकलन या आकलन का शीखना बहुत ही शरल प्रिशन और आंसर करने की कोशिस करेंगे तो यहाँ पर आप दूसरा ओप्सन बिलकुल सही लगा देखने, शीखने के लिए आकलन पिर्शन संक्या 15 है एक सकारात्मक पुनर्वलन पहला उप्षन है बांचनी बेवहार में ब्रद्धी करता है दूसरा है बांचनी बेवहार में कमी करता है तीसरा उप्षन है बांचनी बेवहार को पड़ाता या कम करता है चौथा है आ बांचनी बेवहार करता है सोलमा पिर्शन देखेंगे NCF 2005 के अनुसाद, शिक्षक की भूम का होनी चाहिए, अधी नायकिये के रूप में, दूसरा आप्शन है सक्ता बादी के रूप में, तीसरा है सुब्धा दाता के रूप में, चौतरा है आलो चकिये के रूप में, पिर्शन संक्या सोला, पिर्श संक्या सक्तरा देखेंगे पार्ट करम निम लिखित में से, शिक्षन के कौन से चर में आता है, पहला आप्शन है आसलित चर, दूसरा है स्वतंत चर, तीसरा है मदस्त चर, और चौता है उप्रोग सब्य, पिर्शन संक्या सक्तरा, तीसरा आप्शन बिलकूर करेक्ट होग मदस्त चर्व प्रिशन संक्य 18 है बहुती इंपोर्टेंट प्रिशन है कई वार परिक्षाओं में पूशा गया है जहां से इसको पढ़ेंगे कि निशुल्क एवम अनवारिय सिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 में अनवारिय सब्द का अर्थ है तो पहला उप्षन है उचित सरकारे दाखले उपस्तिती और प्रारभिक शिक्षा की पूर्टा को सुनिचित करेंगी दूसरा है दंडात्मक कारिय से बचने के लिए अपने बच्चियों को विद्याले भेजने के लिए अभी भाब को उपर अनवारिय रूप से जोर डाला गया है पीजरा है अनवारिय सिक्षा सतत परिक्षन के माध्यम से प्रदान की जाएगी चौथा है केंद सरकार दाखले उपस्तिती और प्रारभिक शिक्षा की पूर्टा को सुनिचित करेंगी प्रद्शन संक्य अठारा इसमें आपका पहला आप्षन ही बही बिल्कुल करेक्ट हुगा ठीक है उनीशमा प्रद्शन देखेंगे शिक्षार से सम्मंदित गती विदियो में देवहार कुशलता पैदा करना शिक्षक का कारिये है ये कि शिक्षक सिद्दान्थ से सम्मंद रखता है पहला ओप्षन है लोच सीलता का सिद्दान्थ, दूसरा प्रेर्णा का सिद्दान्थ, तीसरा किरिया सीलता का सिद्दान्थ, चौथा पुनरा विर्ति का सिद्दान्थ इसमें आप तीसरा ओप्सन दाइट लगाएंगे किरिया सीलता का सिद्धान बीशमा प्रिसन निर्देशन ब्यक्ति को अपने समयोजन की समस्या में साहता देने की प्रक्रिया है और प्यूक्त कथन का सम्बन्द है पहला ओप्सन है जोलस से दूसरा है मौरिस से तीसरा है कुप्पु स्वामी से और चौता है इसकिनर से प्रिसन संक्या 20 तीसरा ओप्सन बिलकुल करेक्ट होगा अगला प्रिसन देखेंगे बैदिक काल में चारो वेदों का ग्याता किस नाम से जाना जाता था बसू, रुद्र, आदित या इसना तक प्रिसन संक्या 21 यहाँ पर आप तीसरा ओप्सन राइट आएंगे आदित 22 प्रिसन देखेंगे मुल बहमांदंड है जो संपूर संस्कृति बस समाज का आज समाज को सातकता प्रदान करते हैं उप्रियुक्त गतन है जोसे फेचर का, एंसाइकोलोपेडिया का, पीसरा ओप्सन है अरवन का, चोथा है काने का देखेंगे 22 प्रिसन है और पहला ही ओप्सन या पर बिल्कुल सही होगा 23 प्रिसन है आप कक्षा का अबधान केंद्रित कर सकते हैं उच्च स्वर में बोलकर दूसरा है स्यामपट पर लिखकर तीसरा है चित्र बनाकर और चोथा ओप्सन है उद्दीपन परिवर्तन द्वारा प्रिसन संख्या 23 सही आंसर चोथा होगा अगला प्रिसन देखेंगे कि निमने लिखित रनीतियों में से कौनसी बच्चे या बच्चों में अर्थ निर्माण को बढ़ावा देगी पहला ओप्सन है आपका सूचनों का संच्रन दूसरा है दंडात्मक साधनों का प्रियोक करना तीसरा एक रूप एबम मानकी क्रत परिक्षण चोथा अनुवेशन एबम परीचर्चा तिसका राही टांसर जो होगा दहे होगा चोथा ओप्सन अनुवेशन एबम परीचर्चा 25 परिशन देखेंगे निम लिखित में से मुल्यांकन की संबंद में असत्य कथन कौन सा है पहला ओप्सन है मुल्यांकन प्रिभावी पाट्रम निर्मार करने में मदद करता है दूसरा ओप्सन है मुल्यांकन उद्देश केंदरित होता है तीसरा मुल्यांकन सिक्षन अधीगम प्रिक्रिया में बौदीग मार दर्शन प्रदान करता है चोथा मुल्यांकन की प्रिक्रिया केबल विशे बस्दू पर ही केंदरित होती है पचीसमा पिर्षन चौथा ओप्षन बिलकुल सही होगा 26 मा पिर्षन है निम्न लिखित में से किस मनो बैज्ञानिक के हरनुशार देखती की उत्रेजित दसा ही संबेग कहलाती है पहला ओप्षन है बुडबर्थ, दूसरा है क्रो एंड क्रो, तीसरा है जर्सील्ड और चौथा ओप्षन है बेलेन्टाइन पिर्षन संक्या 26 है और 26 वाले पिर्षन में सही ओप्षन पहला ही होगा 27 प्रिशन देखेंगे सीखने के बारे में निम लिखित कत्रों में से कौनसा एक कत्र सत्र है पहला उप्सन है सीखने को सामाजिक क्रियाएं सुब्दा देती है दूसरा सीखना एक निश्क के लिए ग्रहेंड सील्ट पर क्रिया है तीसरा है सीखना कौसलो के संचे के समान है, चौता है सीखना सिक्षारती के पूर्व ज्यान पर आधारित नहीं है 27 मा पिर्शन देखेंगे और पहला यह उप्सन राइट ला देगे 28 मा पिर्शन 28 मा पिर्शन देखेंगे केवल कालगर्ज पैंसिल जाच्चो द्वारा आकलन पहला उप्सन आकलन को सीमित कर देता है दूसरा है समग्र मुल्यांकन को सुब्धा प्रदान करता है तीसरा है निरंतर मुल्यांकन को सुब्धा प्रदान करता है चौता है सकल आकलन को बड़ावा देता है 28 पिर्षन और पहला यह उप्षन सही होगा 29 पिर्षन देखेंगे भासा प्रभावित करते हैं पहला उप्षन है विचार प्रक्रिया को दूसरा है योजना प्रक्रिया को तीसरा है जैविकी प्रक्रिया को चौता है देहिक प्रिक्रिया को तो 29 प्रिशन आप देख रहे हैं और पहला यह उप्षन राइट लगा देंगे विचार प्रिक्रिया को तीसमा प्रिशन बुली मिया विकार संबंदित है देखिए CDP में बुली मिया विकार पड़ा है आपने और यह पताना है किस से संबंदित है पठन विकार से संप्रिशेशन विकार से भोजन विकार से या गड़ना विकार से तीसमा प्रिशन आप तीसरा ओप्षन सही लगा देंगे भोजन विकार से 31 प्रिशन तरल पदार्तों से होकर कौन सी तरंगे नहीं गुजरती है L तरंगे, S तरंगे, P तरंगे अपरुक्त में से कोई नहीं दूसरा आप्षन सही लगाएंगे, S तरंगे 32 प्रिशन निम्लिकित कत्रों पर विचार करेंगे A आप्षन है, आपका पोपा ज्वाला मुकी, मेमार देश का एक मरत ज्वाला मुकी है दूसरा है B आप्षन, रेडियार ज्वाला मुकी, एक मरत ज्वाला मुकी का उधारन है तीसरा, इस्ट्रैम बोली, ज्वाला मुकी के ज्वाला मुकी में प्रति पंदर मिट बाद में लावा का उद्गार होता है तो उप्रोग तुमें से बताना है कौन सा कथन या कौन से कथन सत्क है तो देखिए आप पर पहला ओप्सन है केवल A और C दूसरा है केवल A बा B तीसरा है केवल B बा C चौथा है उप्रोग सभी बतीसमा पिर्षन सही ओप्सन पहला होगा तैतिसमा पिर्षन देखते हैं निम लिखित में से कौन सा लगू हिमाले का एक भाग है करा कोरम कैला स्रेडी लद्दाक स्रेडी या धौलाधार स्रेडी तैतिसमा पिर्षन चौथा ओप्सन सही लगाएंगे दोला धार श्रेडी चौतिसमा प्रिशन देखेंगे निम्न लिखित में से कौन सा यूग्म असंगत है तो असंगत वाला बिलकुल बताना है इदर नदियां है और इदर जल्पिरपात है नदियां और जल्पिरपात से आपकी परिक्षा में अक्सर प्रिशन पूछे जाते हैं सारे इंपोर्टेंट हैं सबी को आप अच्छे से जान लीजिएगा कौपी में लिख लीजिएगा तो यहाँ पर निर्मदा है धुआधार जल्पिरपात स्वन रेखा है गर सुमपा जल्पिरपात कावेरी है सिफ सुंदरम जल्पिरपात और चम्बल है चूलिया जल्पिरपात तो जो असंगत है मतलब कह सकते हैं गलत है बहे है दूसरा आप्षन सर्वन रेखा गर सुमपा जल्पिरपात आप सही option इसके साथ क्या होगा दहे कमेंट करके बताएंगे कमेंट बॉक्स में चलिए अगला प्रिशन देखते हैं 35 प्रिशन है जनगर्णा 2011 के अनुसाथ भारत में पुरुष साथ शर्ता कितने प्रतिशत है 73 प्रिशन 64.6 प्रिशन तीसरा option 80.9 प्रिशन चौता है उप्रोट में से कोई नहीं तो देखी 35 प्रिशन आपके सामने और तीसरा option आप सही लगाएंगे 80.9 प्रिशन 36 प्रिशन देखेंगे निम लिखित में से भारत का मांचेस्टर किसे कहा जाता है पहला option है कोल काता को, दूसरा है तमिल लाडु को, तीसरा है एहमदाबाद को और चौता है सूरत को भारत का मांचेस्टर, NCRT की किताबों में बहुत पड़ा होगा आपने इंपोर्टेंट है, तो यहाँ पर आप सही आंसर के लगाएंगे तीसरा, ठीक है, एहमदाबाद 37 प्रिशन है, आस संगटित मुद्रा वजार की पुर्मो के मदे कौन सी है बाडिज बिल, रैपो एवम, पृतिवर्थी, रैपो रेट, तीसरा ओप्सन है, नगत प्रिवंदन बिल, चौता अप्रोग सभी तो यहाँ पर आप अप्रोग सभी सही लगाएंगे 38 प्रिशन देख लेते हैं, भारत में राष्टी आए और प्रितिवेक्ती आए, कम होने के क्या कारण है पहला ओप्सन है कम बच्चत, दूसरा है सेवा चेत्र पर अत्यादिक निर्वर्ता C आप्सन है रोजगार के साधनों की लब्दता और D आप्सन है सिक्षा भा भैरोजगारी तो देखी यहाँ पर कूट दिया हुआ है और कूट वाले जो प्रिशनों होते हैं बहुत धिहान से पड़े जाते हैं ताकि आप सही आंसर अच्छे से निकाल सकें तो इसमें आप जो तीसरा उप्सन देखेंगे A और D ठीक है यही उप्सन सही होंगे 49 मए प्रिशन है सुची एक को समाज को सुची दो संस्तापक के सुमलित करना है और नीचे दिये गए कूट से सही उत्तर चुनना है तो समाज A की सूची है और इदर संस्थापकों की सूची है तो पहला option है A इसमें आदी ब्रहम समाज इसके संस्थापक पहले नंबर पर हैं जोत्वा फूले B option है भारती ब्रहम समाज देविंदनात टैगोर C option है तियो सोफीकल सोसाइटी करनल आसकॉल्ट C option सब्सोदक समाज के सब्संद सेन अब यहाँ पर देखिए कूट दिया है फिर से और इसमें आप सही आंसर लगाएंगे दूसरा option ठीक है बाकी आप मिलान करके अच्छे से कॉप्य में नोट डाउन कर लेंगे चालिसमा फिर्षन देखिएंगे सती प्रता को प्रती बंदित कब किया गया था बर्ष 1828 में बर्ष 1839 में तीसरा option है बर्ष 1856 में चोथा है बर्ष 1872 में चालिसमा फिर्षन आपके सामने और दूसरा option सही लगाएंगे बर्ष 1829 में सती प्रता को प्रती बंद लगाए गया था एक तालिसमा फिर्षन दिसंबर 1916 में पहारती राष्टी कॉंग्रेस तथा इंडियन मुस्लिम लीग में एक ही शमय अपने अदिवेशन आरजित किये थे बताना है कहां पर पहला option है इलावाद में दूसरा है लाहौर में तीसरा है अलिगड में चौता है लक्नो में तो देखिए आप पर आप क्या option सही लगाएंगे चौता option ठीक है 42 में परसाज ने दूसरा option पंडित जवाला हल नैरू ने तीसरा है महत्मा गांदी ने चौता है मौलाना अबल कलाम आजाद में 42 में परसाज तीसरा option आपका बिलकुल सही होगा महत्मा गांदी में परसाज संग्या 43 एक बर्ष में स्वाराज का नारा महत्मा गांदी जी ने कब दिया था पहला option है सबिने अबग्या अंदुलन के शमय दूसरा है गुलमेज सम्मिलन के शमय तीसरा है डांडी मार्च के शमय चौता आसयोग अंदुलन के शमय परसाज संग्या 43 चौता option बिलकुर राइट लगाएंगे आसयोग अंदुलन के शमय 44 मा परसन सम्मिलन की किस अनुसूची में पिर्तिक राजजुक तथा राजज छेत्रों के लिए राजज सवा में इस्थानों के आवंटन की सूची है पहला option है पिर्थम अनुसूची दूसरा है दुतिय अनुसूची तीसरा है तेर्तिय अनुसूची चौता है चतुर्त अनुसुचे 44 में प्रिशन देखिएगा और सही आंसर लगा देंगे चौता ओप्सन चतुर्त अनुसुचे उमीद करते हैं साथ कि आपके लिए स्यासन ज़रूर पसंदारा होगा लाइक नहीं किया है लाइक कर देजिएगा साथ में सेयर कर देजिएगा चलिए 45 में प्रिशन को देखते हैं भारती समिदान का कौन सा भारत समिदान की आत्मा कहलाता है पहला ओप्सन है मूल करतब दूसरा राज के नीती निदेशकत तीसरा है उद्देश का और चौता है उप्रोक्त में से कोई नहीं तो 45 में प्रिशन आप देख रहे हैं और तीसरा ओप्सन आप करेक्ट लगा देगे उद्देश का प्रिशन संक्या 46 सूची एक अनुछेद है और सूची दो में प्रावदान है सुमलित करना है तो अनुछेद 54 पहला ओप्सन है राष्ट पती का कारीकाल दूसरा है अनुछेद 55 तो राष्ट पती कारीकाल की दसाएं तीसरा अनुछेद 56 राष्ट पती की चुनाप का तरीका चौता है अनुछेद 69 राष्ट पती का निर्वाचक बंडल 46 में प्रिशन है और अकषर अनुशित और प्रावदान से person आते रहते हैं तो पहला यह option यहाँ पर देखिए दिया है दूसरा दिया है इसके बाद में तीसरा दिया है और चोथा दिया है फिर से कूट दिया गया है तो कूट में यहाँ पर पहला यह option right लाएंगे और सभी सही तरीके से मिलान कर लेंगे 47 मा प्रिष्ण निम लिखित में से मुख निर्वाचन आयू का कारिकाल होता है पहला option है 6 वर्ष की अब्दी अत्वा 60 वर्ष की आयू दूसरा है 5 वर्ष की अब्दी अत्वा 60 वर्ष की आयू तीसरा इच वर्स की अबदियत्वा, 55 वर्स की honey और चौथा उपसन है, पांच वर्स की अबदियत्वा, 65 वर्स की honey 47 मा प्रिशन है, तीसरा उपसन आप सही लगाएंगे 48 मा प्रिशन देखेंगे, एड़ॉकेट जनरल महा अधिवक्ता के पत्गा लेक समिदान के कौन से अनुचेद में किया गया है पहला ओप्षन अनुचेद 161 दूसरा अनुचेद 76 तीसरा अनुचेद 177 चौथा ओप्षन अनुचेद 165 और तालिसमा प्रिशन चौथा ओप्षन आप बिलकुल राइट लाएंगे अनुचेद 165 49 प्रिशन देखेंगे निम लिखित में से प्रितिष्ट अपत्र का पोवर्स की इंडिया 13 अंडर 13 में सामिल ताबनी सुकला उत्तर प्रदेश के किस जनपस से सम्बंदित है पहला ओप्षन है प्रियाग राज दूसरा है लकनव, तीसरा है गाजियाबाद, चौथा है मेरत दूसरा ओप्षन आप सही लगाएंगे लकनव 50 माँ प्रिशन देखेंगे जेवर हवायड़ी का नाम परिवर्तित कर क्या कर दिया गया है ग्रीन फिल्ड हवायड़ा, जूरिक इयरपोर्ट तीसरा ओप्षन है नुएड़ा, अंतर राष्टिय हवायड़ा, चौथा है इन में से कोई नहीं तीसरा ओप्षन आप यहाँ पर बिल्कुर राइट लगाएंगे नुएड़ा, अंतर राष्टिय हवायड़ा पिर्शन संक्या 51 देखेंगे उत्तर परदेश के किस सहयव में सीवे, सोदन, सयंत के विकास एतु, एक तिरपक्षिय र्यास्त अनुबंध हक्स्ताक्ष्रित हुआ सहाजापूर, बरेली, मुरादाबाद, हर्दोई पिर्शन संक्या 51, तीसरा उप्सन राइट होगा, मुरादा बाद बावनमा पिर्शन है, हर्दुगा गंट, स्ताफ बिद्दुत के रह की, स्ताफना कहा की गई है कानपूर में, सहाजापूर में, बरेली में, अलिगर्ण में तो यहाँ पर आप चौता उप्सन बिलकुर राइट लगा देंगे, अलिगर्ण में तेरे पनमा पिर्शन देखेंगे, दोभिन समुदाय के बीच का संक्रांती शेत्र कहलाता है बहुत ही इंपोर्टन पिर्शन है, और कई बार आपने परिक्षा में भी देखा होगा अक्सर ये पिर्शन आता रहता है, तो इसको आप ध्यान से लगाएंगे, सही उप्सन पहला आप्सन है, इको टाइप, दी आप्सन, दूसरा, इकेड, तीसरा है इको टोन और चता है, एको इस्पियर पिर्शन संक्या तिरे पन, तो यहाँ पर तीसरा आप्सन सही होगा चोवनमा पिर्शन है, हैमिस नेशनल पार्क, कहां इस्तित है, हिमाचल परदेश में, लक्षदीप में, लद्दाक में या अरुनाचल परदेश में पिर्शन संक्या चोवन, तीसरा आप्सन राइट होगा, लद्दाक में है आपका हैमिस नेशनल पार्क पिर्सन संख्या 55 निम लिखित में से कौन सा एक जैब अब कर्मणिये पदारत है खेतों की खाद, नैलॉन, काच या कच्चा तेल पिर्सन संख्या 55 पहला ओप्सन बिल्कुर डाइट होगा खेतों की खाद पिर्शन संग्य 56 देखेंगे निम लिखित में से कौन सा विकल यूनिक्स ऑप्रेटिंग सिस्टम का बॉरियंट नहीं है MS-DOS, दूसरा ओप्षन है Mac OS, तीसरा है Linux, चौता है बर्किल सॉप्ट्वियर, डिस्क्रिवियोशन 56 पिर्शन देखते हैं और सही आंसर लगाने की कोशिस करेंगे तो यहाँ पर आप पहला ओप्षन सही लगाएंगे पिर्शन संग्य 57 निम लिखित में से कौन सा एक ऑप्रेटिंग सिस्टम नहीं है पहला ओप्षन है Symbian, दूसरा Android, तीसरा है बर्किल सॉप्ट्वियर, डिस्टिवियोशन चौता है MS Outlook पिर्शन संग्य 57 सही आंसर लगाएंगे ओप्षन नमबर चौता MS Outlook पिर्शन संग्य 58 देखेंगे CPU का बहभाग जो कम्प्यूटर के सभी कम्पोनेंट्स के बीच डेटा वा निर्देश के हस्तांतरन को नियंत्रित करता है उसे क्या कहते हैं पहला ओप्षन है RAM, दूसरा है ALU, तीसरा है Motherboard और चौता है CEO यानि की Computer Unit Central Unit इसको उल्वाम बोलेंगे ठीक है बाकी आप सही आंसे लगाएंगे किसके साथ पिर्शन संग्य 58 में चौता ओप्षन ठीक है Control Unit पिर्शन संग्य उन्सट है खाली स्थान दिया है कि परिवर्ति दस्ता वेज बैब पर प्रिकासित किये जा सकते हैं पहला उप्षन है दस्ता वेज फाइल दूसरा है मसीनी भासा पीछरा है HTTP चौता है HTML 69 पिर्शन और सही आंसर चौता लगाएंगे HTML ठीक है HTML फुल फॉर्म आपको पता है कमेंट में जरूर बताएंगे HTML की फुल फॉर्म पिर्शन संग्य 60 खालिस्ताने एक इन्पुट डिवाईस है जिसका उप्यूग कम्प्यूटर में किसी वेक्ति की आवाज को सहजने के लिए किया जाता है तो पहला उप्षन है स्पीकर दूसरा है स्केनर तीसरा है माइक्रोफोन चौता है जॉयस्टिक शाटमा प्रिशन और तीसरा उप्षन आप राइट लगाएंगे माइक्रोफोन एक स्पीकर प्रिशन है पढ़नी के मत्में सूत्रों में क्रम कंडग सब्द का सम्मद किस विकल्प से है पहला उप्षन है धा डा धा सा दूसरा है या बारा टा तीसरा है उप्षन आप पर सही आंसर लगाएंगे तीसरा उप्षन बासर्टमा प्रिशन है भट्टू जिदी देख्षता की कौन सी किर्थी है आखांचा बिरते महा भासी बिरते भासा बिरते या प्रोण मनो रमया तो यहाँ पर सही आंसर चौथा होगा प्रोण मनो रमया ठीक है संस्कृत से प्रिशन है बहुती इंप्षन है त्रेश्टमा प्रिशन देखते है पुर्शुराव जिसका उधारन है बहे है अभईवाव द्वन्द कर्म धाराय या सही आंसर तीसरा लगाएंगे कर्म धाराय चौथाटमा प्रिशन है कवे प्लस अभे ही निश्पन है पूर्व रूप में सत्व में पर रूप में छत्व में तो यहाँ पर सही आंसर पहला ही होगा पूर्व रूप में पैसटमा प्रिशन देखेंगे गण पत्पनम से पैसटमा प्रिशन है पहला ओप्शन बिल्कुल राइट लगाएंगे मरूत चुआन से शाशटमा प्रिशन है माता पुत्रम अगने रक्षती में विभक्ती कौनसी प्रिउक्त हुई है सस्टी, चतुर्ती, तिर्थिया या पंच मी प्रिशन संक्या 66 चौथा ओप्शन बिल्कुल सही लगाएंगे पंच मी सड़शटमा प्रिशन है बिने बारित ब्रती रा इस्तस्यम्या ना विवर्तू मदनो ना चा संब्रता तो उप्रिउक्त दारन बताना है किस ब्रत का है दिर्ती बिलंबतम रतोदिता भशंत तालिका या बंसात्तम सड़शटमा प्रिशन पहला ओप्शन बिल्कुल राइट होगा 68 में प्रिशन है प्रिटी पादिका पतत के सब्तमी भवचन का सम्बन किस्ये है पतताम पतनाम पता साम्या 68 में प्रिशन पहला ओप्शन बिल्कुल राइट लगाएंगे 69 में प्रिशन है बिशम बोदक अभीवब जो नहीं है बहे है ओहो हंत किल देख 69 में प्रिशन देखेंगे और तीसरा ओप्शन सही लगा देखेंगे किल प्रिशन संग्य सक्तर अकुर्मम अंतर भूत है बहुवचन आवम द्वचन दूसरा ओप्शन है केबल एक बचन में तीसरा है केबल बहुवचन में चौथा है एक बचन तता बहुवचन में तीसरा ओप्शन राइट लगाएंगे केबल बहुवचन में देखिए गाईस आपके सिलेक्षन के लिए संस्क्रत बहुत ही महत्पूर है तो संस्क्रत के सारे प्रिशन आप बहुत ध्यान से देखिएगा बाकी सारे सब्जेक्ट तो important हैं ही लेकिन संस्क्रत और गडित ये दो सब्जेक्ट जो वेक्ति सही तरीगे से cover करता है सिलेक्ष पहला option है का धन सा धन आ बरावर चा दूसरा है जा धन गा धन आ बरावर गया तीसरा है ता धन रा धन आ बरावर ता और चौता है सा धन रा धन आ बरावर च्रा तो प्रिशन संक्रत यहां पर दिया है और इसमें आप सही आंसर दूसरा लगाएंगे बहात्रमा प्रिशन है नेम लिखित में से चिती चिती सब्द यूग्म का सही अर्थ भेद है प्रग्या छोटा दिब्बा दूसरा ओप्सन है चलाने वाला चतुर तीसरा है स्वस्त खड़िया मिट्टी चोथा है तस्वीर मन बहात्रमा प्रिशन देखिएगा और पहला ये उप्सन सही लगाएंगी तेहत्रमा प्रिशन देखिएगा नेम लिखित में से किस भी कल्ब में बराम पा उससे संब्दित चिन का यूग्म असुद है पूर्ण ब्राम, अर्द ब्राम, अल्प ब्राम या प्रिसन सूचक चिन, तो देखिए प्रिसन सूचक तो आपको पताईए, इस तरह से लगाय जाता है, और इसके बाद आपको पूर्ण ब्राम भी पता है, ऐसे लगाय जाता है, अल्प ब्राम भी पता है, ऐसे लगाय जात तो देखिए अगर आप इन ब्रहाम चिन्नों को जानते हैं तो आप सही तरीके से क्या करेंगे आपसन को ढूंड सकते हैं तो अर्ध ब्रहाम ऐसे नहीं लगा जाता है कि के त्रमा प्रिशन आप दूसरा आपसन के साथ जाएंगे यही असुद्ध है चात्रमा प्रिशन है परंतु किंतु लेकिन बरन आदी अववय है किरिया विशेशन समुच बोदक अववय समन्द बोच दो अववय या इन में से कोई नहीं तो इसका राइट आपसन दूसरा होगा समुच बोदक अववय 75 प्रिशन है निम लिखित में से इस त्रिलिंग सब्द है कवा, मोती, माला या पक्षी 75 प्रिशन देखिएगा और सही आलसर तीसरा लगा देंगे माला ठीक है 76 प्रिशन है सम्सुरू सब्द का तद्भव रूप होगा मूच, असुरू, आधा या ससुर 76 प्रिशन, सही आप्सन नमबर एक होगा मूच, प्रिशन संक्या सतक्तर निम लिखित में से कौन सा सब्द नाग का निकार तक सब्द है घडियाल, साप, एक परवत, दूसरा और तीसरा दोनो प्रिशन संक्या सतक्तर तो देखिए इसमें आप चौथा आप्सन राइट लगा देंगे दूसरा और तीसरा दोनो 78 मा प्रिशन निम लिखित में से किस बिकल्प में किरण का सब्द परयावाथी है कर्दम, सोनहा, मयूर्ट या अनुठा प्रिशन संक्या 78 तीसरा प्रिशन राइट होगा मयूर्ट 89 मा प्रिशन देखिएंगे निम लिखित में से कौन सा यूग्म बिलो मार्तक है स्वाहित, आजपस्ट, शजल जागरत समर्थ, बिविद, सुजाती कुजाती तो 79 बाला प्रिशन और चौथा प्रिशन राइट लगाएंगे सुजाती ये बिलो मार्तक यूग्म दिया है सही होगा ठीक है प्रिशन संक्या 80 निम लिखित में से किस सब्द में बेंजन संदी है ओद धन चय उच्चय दूसरा प्रिशन सब्द धन चाया सचाया प्रिशन संक्या 80 चौथा आप्सन राइट लाएंगे उप्रोब सब्द प्रिशन संक्या 80 निम लिखित में से कभी शिरो मड़ी में कौन सा समास है करम धराय समास अपादान समास अपादान तत्पुर्ष समास तीसरा है अधिकंड तत्पुर्ष समास चौथा अविवाब समास तो प्रिशन संक्या यहाँ पर 81 है और तीसरा अप्सन सही लगाएंगे प्रिशन संक्या 82 निम लिखित में से किस सब्द में पर उपसर्ग का प्रियोग नहीं हुआ है पहला अप्सन है परस्ट दूसरा है परार्ण तीसरा है परारी चौथा है प्रोल तो प्रिशन संक्या 82 सही अप्सन पहला लगाएंगे परास्ट 83 वाला प्रिशन है बहे अभी तक उदैपुर से नहीं लोटा है बाक में प्रियुक्त कारक बताना है कौन सा है कर्ता कारक कर्ण कारक, अपदान कारक तो 83 वाला प्रिशन आपने तीसरा जो आप्सन देखने है लगा लिया होगा अपदान कारक 84 वाला प्रिशन देखेंगे जिन बाकों से आदेश प्रात्ना उपदेश विनीत्ती आदी भावों का बोध होता है वो कहलाते है अग्यार तक बाक इच्छा बोधक बाक संदेश उचक बाक या संकेतार तक बाक पहला आप्सन बिलकुल सही लगाएंगे आग्यार तक बाक प्रिशन संक्या पिच्च्चा से उल्टेवास बरेलिको लुक्ति का भावार्त बताना है क्या होगा पहला उप्शन है दोसी निर्दोस पर दोस लगाए दूसरा है दुस्तों के प्रति अत्यादी कठोर होना पीसरा है बिपत्ति का आनिशित होना चौथा है बिप्रीत कारिये करना फिर्शन संक्या च्वाषी आरम से ही काम दिगरना अर्थ हितु उप्युक्त महवरा है पहला उप्षन है शिट्टी पिट्टी गुम हो जाना दूसरा सिंगासन हिलेना तीसरा सिर मुडवाते ही ओले पढ़ना चौता है साप शचुंदर की गति होना पिरसन संक्या छाशी तीसरा उप्षन बिलकुर राइट लगाएंगे सिर मुडवाते ही ओले पढ़ना अब यहाँ पर एक अप्तरण दिया गया है और इस अप्तरण को आप बहुत ही दिहान से पढ़ेंगे पढ़ने के साथ साथ आंसर करेंगे सही उप्षन सर्च करके खीक है तो अप्तरण देखिए काफी लंबा होगा और पढ़ते हैं इसके लिए आत्मिस्वास अर्थात अपने पर भरोसा ये ऐसा भरोसा वेक्ति में स्वयम पहल करने की भावना को जनम देता है स्वतंतर चिंतन की प्रेड़ना बनाता है और तब उसके ब्यवाहर में परिलक्षित होने लगते है स्वयम प्रेड़ित आत्मिर्वर्था आत्मिस्वासी वेक्ति के आच्रण में विनम्रता, सालीनता और शेष्टा के साथ साथ प्रित विचार रखने वाले वेक्ति के प्रिती सम्मान भावतता सैश्वर्था भी कम नहीं होती है बातें दंबी और आत्मिस्वासी वेक्ति के बीच अंतर को रेखांकित करती है आत्मिस्वास की अभी वेक्ति वेक्ति के साहास उसकी इस्रम निष्टा और कुछ कर गुजरने के लिए प्रेवित करने के ललक में देखी जा सकती है अरस्तु आत्मिस्वास का उदे जब देखती के अंतर मंग में होता है तो बहे अनक्तक परिश्रम पर लक्ष प्राप्ति के लिए प्राण पर्ण से जुट जाता है अब यहाँ पर प्रिश्रम पूछा गया है कि आत्मिस्वास बेक्ति को बनाता है बताना है आपके लिए चार ओप्षन दिये हैं कौन सा सही होगा तो अभी आपने गध्यांस पढ़ा था और आपने बिल्कुल इसमें सही ओप्षन सर्च कर लिया होगा कौन सा ओप्षन होगा पहला ओप्षन तो वहाँ लंबी ठीक है अठासी वाला प्रिशन है बेक्ति कब अनथक परिश्रम कर लक्ष प्राप्ति के लिए प्राण पढ़्ष में जुट जाता है अठासी वाला प्रिशन है और यहाँ पर आपको पताईए आपने पढ़ा था कि अंतर मन में जब आत्म दिस्वात का उद्य होता है तब क्या होता है बेक्ति जो होता है वो अनथक परिश्रम कर लक्ष प्राप्ति के लिए प्राण पढ़्ड में जुट जाता है नवासी वाला प्रिशन देखेंगे निम लिखित में से सुद्ध सब्द है ब्यवहार ब्यवहार पहला और दूसरा दोनों या नीचे चोथा दिया है तो देखिए सुद्ध ब्यवहार जो लिखा हुआ है वह पहला यी आप्षन सही होगा पिर्शन संग्या 90 निम लिखित में से कौन सी लिलक एक आत्मिस्वासी वेक्ती में देखी जा सकती है कुछ कर गुजरने की लिलक, सिरम निश्टा, अभी वेक्ती या उप्रोग सभी तो चौथा आप्शन बिलकुर राइट लाएंगे उप्रोग सभी पिर्शन संग्या 91 देखेंगे कि निम लिखित में से किस भी कल्ब में एक पिरताय का प्रियोग नहीं हुआ है धार में आधुनिक अनुपात एक या बाल मिकी पिर्शन संग्या 91 चौथा आप्शन राइट होगा बाल मिकी पिर्सन संख्या 92 से सुरू करेंगे जो कि 96 तक रहेगा और इस पैसिस को बहुत ही ध्यान के साथ पढ़ेंगे पैसिस से जितने भी important पिर्सन बनते हैं उन सर्वी को solve करेंगे तो पैसिस को पढ़ते हैं देखिए पैसिस यहां पर दिया हुआ है कि one simple concept lies behind the formation of the stars the concept is not new newton first prescribed it late in the 17th century imagine a uniform static cloud of sex in space imagine then that the gas is somehow distributed or disturbed okay so that one small spatial region become a little denser than the gas around it so that the small region a gravitational field become slightly stronger it now attracts more matter to it and its gravity increase further causing it to begin to contract as a contract its density increase which increase increases its gravity even more so that it pick up even more matter and contracts even further the process continues until the small region of gas family form a gravitationally born object देखिए प्रतिक सब्द का हिंदी आपके लिए इसलिए नहीं बता पा रहा है तो कि हम यह प्रैक्टिस एट कर रहा है विस्तार से इसको अगर पढ़ेंगे तो काफी शमय लगेगा तो इसलिए हम इसको इसी तरह से प्यारी कर रहा है बिलकुल यहाँ पर 92 वाला मतलब जो 92 वाला प्रिशन आ चुका है और प्रिशन दिया है कि प्रैमरी परपस आप दा पैसेज इस टू तो पहला आप्शन दिया है डिस्क्राइब दा स्टाडिक्स कंडिशन दूसरा है सपोर्ट ए थियूरी प्रिशन संख्या चिरान में देखेंगे आप देखेंगे कि तुम कि अफ्रिशन दिया खा़ आतलवा दिया कि्यूरी आप्र हण डूसरे आप्रुशन तो इसका राइट आंसर चौथा होगा, आपने पढ़ा है पैसेज में, प्रिशन संख्या 94, with which of the following words can you replace the word uniform as given this passage, तो uniform बताना है, uniting है, bearing है, gases है या unbearing है, प्रिशन संख्या 94, चौथा आपसर राइट होगा, unbearing, प्रिशन संख्या 95 है, भार्ड दस्दा अंडर लाइन वर्ड इट, इस्टेंड फार इज़ दा पैसेज, बताना है इट जो आपके पैसेज में आया है, क्या है, gravitational instantivity है, cloud a gas के लिए आया, small sparsal denser region के लिए आया, या matter के लिए आया, इट का आपके पैसेज में, small sparsal denser region के लिए, प्रिशन संख्या 95 है, the author provides information that answers which of the following questions, पहला option है, heart causes the dist revenge that changes the cloud from its original status condition, दूसरा, how does the small region in increasing density effect its gravitational field, तीसरा है, heart is the end result of the gradually increasing circulation of the small region of gas, तो यहाँ पर code दिया आया, देखिए, और यहाँ पर जो सही answer लगाएंगे आप, बिल्कुल 96 में, तीसरा option थीग है, दूसरा और तीसरा, प्रिशन संग्या 97 को देखते हैं, 97 वाला प्रिशन बहुत ही इंप्रिशन है, अगला प्रिशन देखेंगे, हाँ मैनी स्लेवल, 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 स्लेवल या मोर दैन तू स्लेवल, ठीक है, 92 आ 98 वाले में, चौथा option ही राइट होगा, मोर दैन तू स्लेवल, ठीक है, प्रिशन संग्या 99 वे इंदा फॉलिंग संटेंस, शेज़ दा वर्ब तू दा प्रिजेंट कांटिनी स्टेंस, वर्ब को प्रिजेंट कांटिनी स्टेंस में कनवर्ट करना है, संटेंस सी डज हर होमबर्ग वेरी अटेंटिटिवली, प्रिशन संग्या 90 वे दूसरा ओप्शन बिलको राइट होगा, इस दूइंग प्रिशन संग्या 100 वे इंदा बिलाइंग विद दा सुटेबल आर्टिकल इन दा फॉलिंग संटेंस, कैमल इस दा सीप अब दा डिजर्ट, ए एन दा या जीरो आर्टिकल, इसरा ओप्शन बिलको राइट होगा, दा, प्रिशन संग्या 101, अइदेंटिफाई दा टाइक आफ दा संटेंस गिविन विलो, सा, डॉन्ट मिस्टेक ए इन वाइस, बदा ना आएं, इंप्रेडि संटेंस है, इंट्रोगेडि संटेंस है, एक्सलामेंटरी संटेंस है या असरेटिव संटेंस है, तो भाईए आप ऐसे संटेंस को देखी चिन से पहचान सकते हैं, अगर ऐसा चिन आप कहीं पर भी देखते हैं, तो आप एक्सलामेंटरी संटेंस में पहचान कर सकते हैं जो कि विश्म बॉदक चिन के नाम से जाना जाता है और इस अंटेंस आपका विश्म बोदक चिन होगा ठीक है अगला प्रिश्चन देखेंगे 100 प्रिश्चनों का सामांतर मत देखिए अब मैथ से प्रिश्चन शुरू है और बिल्कुल इसमें हम जो सही option होगा उसको इटिक करते हुए चलेंगे बिस्तार से आपको देखने हैं सारे प्रिशन प्लिलिष्ट बना दी गई है बिस्तार से class भी चलाई जाती है तो उनको आप देखा करिएगा और अच्छे से आप math को सीखिएगा तो प्रिशन संके 102 है सो प्रिशेंशनों का सामानतर मद पचास ग्यात किया गया यदि तूटी बस्तू बस्तू की तील से 92 के स्थान पर 339 मान कर गर्णा कर दी गई तो सही सामानतर मद दिख्या होगा चौत्व आप्सन इसमें बिलकुल सही होगा प्रिशन संके 113 निम लिखित में से सबसे छोटी भिन कौन सी है तो देखिए आपर भिन दी है 6 वटा 11, 13 वटे 18, 15 वटे 22, 19 वटे 36, 5 वटे 6 सबसे छोटी भिन पूछा गया है और इसमें तीसरा आप्सन राइट होगा 15 वटे 22 कैसे है सौल करके आप देख लेंगे प्रिशन संक्या 104 एक चुनाम में दो अमीदवार थे इसमें मतदाता सूची में 10% मतदावताओं ने अपने मतदीगार का प्रियूग नहीं किया तथा कुल डाले गए मतों के 10% मत अवैद घोशित कर दिये गए सपल उमीदवार कुछ बैद मतों के 54% मत प्राप करके 1620 मतों से जीत गए मतदाता सूची में कुल कितने मतदाता थे प्रिशन संक्या 104 तो देखिए इसका पहला यह उप्सन राइट होगा 25,000 अगला प्रिशन देखेंगे और यहां पर प्रिशन दिया है कि एक बटा तीन पिलस एक बटा तीन की इसकार माइनस एक बटा तीन की क्यों पिलस डॉट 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 अनंत बरावर कोईशन मार्क चेन का योग क्या होगा तो इसमें राइट आंसर आप लगा देंगे दूसरा उप्सन सॉल करेंगे तो यही आंसर आएगा 106 वाला प्रिशन है एक बेक्ती इने साधाहन ब्याज पर रुपए 503 प्रितिसद बार्शिक दर पर तथा 604 साई एक बटा दो प्रितिसद बार्शिक की दर पर इस प्रितिबंद पर आधा उधार लिए और कुल राशी तब वापस की जाएगी जब कुल ब्याज रुपए 126 हो जाएगा बर्सों की संक्या जिसके बाद उधार राशी वापस की जानी है समय क्या होगा तो देखिए आपर राइट आंसर होगा आपका चौथा आपसन जो की नीचे दिया है तीन बर्स ठीक है एक सो साथमा प्रिसन है क्वंटल सक्कर का मूल 30,000 रुपए है तो एक किलोग्राम सक्कर का मूल क्या होगा जिसमें देखिए सही आंसर अगर आप लगाएंगे तो दूसरा आपसन निकल के आएगा साथ रुपए है आंसर आपका जब सॉल करेंगे यही आएगा करके देखिएगा एक सो आटमा प्रिसन है एक आयतकार मैदान की लंबाई 80 मीटर तो था चौड़ाई 60 मीटर है तो उसके चार और बहारी तरब चार मीटर चौड़ाई के में घास लगाई जाए तो घास लगाने वाली जगा का च्छतपल होगा सही आंसर तीसरा होगा 1184 मीटर ठीक है बर्ग मीटर बोल सकते हैं इसकार लगा हुआ है 109 मा प्रिशन B और C F एक तिरबुज ABC के दो सीर से लंब है यदि AB बरावर 6 cm AC बरावर 5 cm और C F बरावर 4 cm हो तो B की लंबाई क्या होगी बिलकुल धुआधार प्रिशन है यह और पहला ओप्सन यहाँ पर आप सही ले आएंगे 110 मा प्रिशन देखिए 8% बारसी दर्से जब व्याज बारसी सहयुजूत होता है तो 6250 रुपए का एक राशी का चक्रवर्ति मिश्रदन 2,3,4 बरसों के प्रिश्चाथ होगा पहला ओप्सन बिलकुल यहाँ पर राइट हो जाता है आंसर को चेक करेंगे सौल करके 111 मा प्रिशन दो संख्यों का अनुपाद 4 वटा 3 है यदि प्रतिक संख्या में 5 जोड दिया जाता है तो उनका अनुपाद 9 अनुपाद 7 हो जाता है तो उन संख्याओं में अंतर का बर्ग ग्याद करेंगे कितना आएगा बिल्कुल आपके लिए बहुत ही सरल प्रिशन है सो आ जाएगा एक सो बार में प्रिशन देखेंगे 64 शेवों को 60 रुपए में बेचने पर एक देखती को 25 प्रतिसत का लाब होता है 40 प्रतिसत हानी के लिए उसे 36 रुपए में कितने से बेचने चाहिए 80, 70, 60 या 50 तो पहला यह उप्षन यहाँ पर राइट हो जाएगा 80 प्रिशन संख्या 113 देखी संख्या दी हुई है संख्या में 5 के इस्थानिय मान और अंकित मान में क्या अंतर होगा तो भहिए पर आपका जो अंकित मान निकल के आएगा इसमें अंतर भहे आजाएगा 49,995 एक सो चौदमा प्रिशन है 40 पारियों में एक बल्ले वाज का आउस्थ 30 है तो अगर इन दोनों पारियों को हटा दे तो उसका आउस्थ सक्ता है सुजाता है उचितम स्कूर ज्यात करना है सही आउसर आप दूसरा लगाएंगे 94 एक सो पंदरमा प्रिशन एकस के किसमान के लिए साथ अंकित संग्या उनतर सो तेरा गुणा जीरो आठ शंग्या अठासी से विवाज है चार दू छे या आठ प्रिशन संग्या 115 सही आउसर लगाएंगे चौथा ठीक है आठ बाकी कि ये तिगना मेंटरी से प्रिशन है और सोलमा प्रिशन है कि यदि सायन स्क्वार ए माइनस सायन स्क्वार बी फ्लैस कॉज स्क्वार ए कॉज स्क्वार ए कॉज स्क्वार बी ब्रेकिट बन बरावर एकस है तो एकस का मान बताना है क्या होगा तो इसमें सही आंसर अगर आ A-10² B पहला यह option correct होगा पिरसन संग्य 117 देखिए संकू A के आयतन और बेलन एज का आयतन का योग 5054 मतलब 504025 cm Q है और संकू बेलन दोनों की उचाई समान है जो 20 cm है यदि बेलन की तरजिया 12 cm है तो A की तरजिया अबम H की तरजिया का अनपाद क्या है यहाद करें पहला यह option right आजाएगा तीन अनपाद 2 108 मा पिरसन है देखिए गुड़न खंड बताना है तो इसको आप solve कर लेंगे answer निकल के आजाएगा पहला यह ठीक है 19 मा 119 मा पिरसन है देखिए यह दी A बराबर 50 B बराबर 48 C बराबर 54 है तो A का Q प्लिस B का Q प्लिस C का Q माइनस 3 A B C बटे bracket A प्लस B प्लस C का मान क्या होगा तो इसका सही मान निकल आएगा 14 option 28 ठीक है पाकी 120 मा पिरसन देखिए इसको भी आप solve कर लेंगे और इसमें जो answer निकल के आएगा बहे आपका कौन सा option आएगा जी हाँ 120 में आपका जो सही answer निकल के आएगा बहे आजागा पहला यह option ठीक है 5 121 पिरस 34,000 पिलस 43 सेकड़ा पिलस 24 दहाई 2 एकाई बराबर 24 सेकड़ा पिलस 25 दहाई पिलस 20 एकाई पिलस एकस तब एकस कमान गयाद करना है राइट आंसर आप पहला option लगा देंगे solve करेंगे यही answer आएगा answer जरूर चेक करिएगा 124 में पिरस ने नीचे दिये गए बिकल्पों में से सब्द चुनना है जो दिये गए सब्द के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता ठीकी reasoning का person है और जो सब्द नहीं बनेगा इसमें तो बहे सब्द होगा आपका कौन सा दूसरा option ठीक है अगला पिरस देखेंगे नीचे दिये गए R1 में लुप्त सब्द गयाद करना है तो लुप्त सब्द यहाँ पर जो 124 में पिरस नीम लिखित में से कौन साक्षा समू दूसरों से भिनने है तो देखिए इसका सही answer होगा पहला option है C,E,H,L दूसरा है K,M,P,T तीसरा है M,P,S,B चौता है O,Q,T,X तो बताना है दूसरे समू से क्या है भिनने है 124 में पिरस ने है और सही answer लगाएंगे तीसरा ठीक है N,P,S,B बिल्कुल भिनने है 125 में पिरस ने है रमन का मुख पूरव जिसा की ओर था 22 मीटर चलती है और 22 और मुढ़ने के बाद 25 मीटर चलती है फिर दाई मुढ़ से कितनी दूरी पर है तो राइट आंसर क्या लगाएंगे दूसरा ओप्सन 45 मीटर ठीक है 126 मा पिरस ने देखेंगे दिये गए पिरस ने एक कथन है तथा दो तर्क दिये गए कथन के आदार पर कौन सा तर्क प्रवल है कथन है क्या मंबई की तरह सभी बड़े सहरों में सिर्फ एक पब्लिक बस ट्रांस्पोर्ट आइजनसी होनी चाहिए तर्क दूसरा देखिएगा तो पहला ओप्सन है याँ पर तर्क की नहीं इससे कंपनी का एक अधिकार बड़ेगा जिससे बहे कम विक्षित सहरों को उसी अवस्ता में छोड़ सकती है दूसरे हाँ इससे मार्गो के विवस्तापन में भाड़े के नेधारन में आप एक शक्रत साहता मिलेगी पता ना है कौन सा तर्क बिलकुल राइट होगा प्रिसन संकी 126 में तो देखिए केबल तर्क पहला ही प्रिवल होगा ठीक है पहला उप्षन राइट हो जाता है 127 मार्गो के लिए जैब रुबरक कारियन निम लिखित में से कौन साथ जीप कर सकता है कवक राइजूबियम इस्पैसिज नील हरित सेवाल या एजवेक्टर इस्पैसिज 127 मार्गो के लिखित में रुबरक के लिखिया गया दा यहापर आप राइट आंसर ए लगा देंगे लिखित 129 मार्गो के लिखित में बहे ब्राहम पदात जो प्रतिरक्षा तंत को सक्रिय करे कहलाता है एंटिवाड़ी, एंटिजन, इंटरफेरान या पैथोजन 139 मार्गो के सामने दूसरा ओप्सन राइट होगा एंटिजन 130 मार्गो के लिखित बिटामिन इगी कमी से होने वाला रोग है रिकेटर्स, आस्टो मोलियसिया, मानसिक ब्यादी, त्वच्चा अबम जुर्यों का विकास चौता ओप्सन बिलकुर राइट हो जाएगा त्वच्चा अबम जुर्यों का विकास पॉलिसाइथानीशिया, थाइनिया, पॉलिसाइथेनिया है पहला ओप्सन है इसमें आर बीसी की संग्या कम हो जाती है दूसरा इसमें डबलू बीसी की संग्या अधिक हो जाती है तीसरा इसमें आर बीसी की संग्या अधिक हो जाती है तंत्रान बहा समन्वे की किरिया मुख रूप से किस तंत्र के द्वारा की जाती है। उत्तरजन तंत्र का स्वाजन तंत्र या पाचन तंत्र, 132 पिर्षन, दूसरा ओप्सन रॉइट होगा, तंत्र का तंत्र एक सो तैतिसमा पिरसन आपके सामने बहुत ही इंपोर्टन कोशन है कि एतल ऐसी टेट का उप्योग होता है इत्र बनाने में अगरवत्ती बनाने में भोचन को सोगंधित बनाने में उप्रोग सभी में तो इसका राइट आंसर आप्सन नंबर कौन सा होगा चौथा में से कोई नहीं तो दूसरा आप्सन राइट लगाएंगे समान एक सो पैतिसमा पिरसन नियंतरित नाविकी आभी किरिया में मंदक के रूप में प्रयोक लिया जाता है पैरियम चान, कैड्मियन चान, ग्रेफाइट चान, जिंक चान तीसरा आप्सन बिलको राइट लगा सीधा आप्सन बिलको राइट लगा देंगे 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 सीधा आप्सन बिलको राइट लगा देंग देखिए हाली में विश्म मौसम विज्ञान संक्टन ने किस कारक्त को बायू गुडवक्ता में सुधार का प्रमुक कारण बताया कोविड-19 प्लास्टिक पर बैन लेड मुक पेट्रॉल पर रोग या लेक्ट्रानिक बाहन तो 138 प्रिशन पहला ही ऑप्षन राइट लगाएंगे कोविड-19 ठीक है 149 प्रिशन नेम लिखित में से किस डिजिटल कंपनी ने किसांसी स्टोर सेंटर लाँच किया एमेजन फिलिपकार्ट गूगल पे फोन पे 149 प्रिशन पहला ही ऑप्षन राइट होगा एमेजन 140 प्रिशन गरपाद को अपराद में अपराद से मुक्त किस देश ने कर दिया है मैं किसको ब्राजील रूस सुचील प्रिशन संक्या 140 पहला ऑप्षन बिलकुर राइट होगा मैं किसको 141 प्रिशन बीते दिनों खवरों में रा युक्त धारा पोर्टल किस संस्तान द्वारा विक्सित किया गया डियाइडियो इस्रो आइटियाई खड़कपुर आइटियाई मंदराज 141 प्रिशन राइट आंसर आप्षन नमबर दूसरा होगा इस्रो की द्वारा 42 प्रिशन 142 प्रिशन हाईली में सीमा सटक संक्यटन ने किस राज संग सासित प्रदेश में सबसे उची मोटर वहां चलाने का युग सटक का निर्मार किया लद्दाग जम्बु कश्मीर पंजाब हिमाचल प्रदेश पहला यह उप्षन राइट होगा लद्दाग 143 प्रिशन किस राज में आप सिपा को पुना 6 महिने के लिए बढ़ा दिया गया अरुनाचल प्रदेश असम नागालेंड मिजोरम देगे पुरानी करण्ट है फि देखे 144 में भारत ने किस देश के साथ है जन्डा 2030 पार्टनर्सिप संबंदी डालॉग लांच किया है ब्राजील इटली रूस अमेरिका चावालिसमा प्रिशन एक सो इसमें अमेरिका राइट होगा 145 में प्रिशन किस राज या सरकार ने बाजरा मिशन सुरू किया है मद्द परदेश, 36 गर्ड, बिहार या उत्तर परदेश तो देखिए 145 में प्रिशन है और दूसरा उप्रिशन राइट होगा थोड़ा तेज इसलिए करा रहा है काफी समय हो चुका है आपको हमारे साथ कनेक्ट करे हुए 146 में प्रिशन देखिए कि इस सहर में भारत का पहला कार्बन कैप्टर प्लांट चालू किया गया है वैंक ऑफ इंडिया आईटी आईटी पटना नीटी आयोग हार्तिय प्रवंदन संस्तान इंदौर तो देखिए तीसरा उप्सन राइट होगा नीटी आयोग कमेंट करके बताएंगे नीटी आयोग का अब नया नाम क्या है ठीक है 148 में प्रवंदन स्रम अंत्राले दौरा किसके सयोग से डीजी सक्षम कारिकरम लॉंज किया गया गूगल मैक्रोशॉप्ट फेस्बुक या स्टार लिंग तो दूसरा उप्सन राइट हो जाएगा मैक्रोशॉप्ट मैक्रोशॉप्ट एक बहुती बड़ी कम्पनी है यू 2021 का नोबल प्रश्कार दिया गया था डैविड जूलियस अर्देम पटप्पा उटिन पहला और दूसरा दोनों या मारिया रेशा 149 में प्रिशन तीसरा उप्सन राइट होगा पहला और दूसरा इन दोनों के लिए 150 में इस खाड़ी देश ने 2050 तक सुद्ध सुन ग्रीन हाउस गैस उतसरजन हासिल करने की घोश लगे बहरीन कतर साओधी अरब सयुक्त अरव अमीराद तो यहां पर आप चौता अप्सन राइट लगाएंगे सयुक्त राज आज सयुक्त अरव अमीराद सातियों आप से उम्मीद करते हैं 150 प्रिशन या पर हम समाप्त कर चुके हैं बहुत ही अच्छी तरीके से आपने इनको सीखा होगा कॉपी में भी नोट डाउन करके रखा होगा जो भी प्रिशन इंपोर्टन लगा होगा तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा फेस्बूक टेलिग्राम और बहुत सारे ऐसे सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म उन पर सेर करेंगे साथ में प्यारा सा कमेंट करेंगे सेसन कैसा रगा है चैनल पर नए है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके रखेंगे ताकि आगे आने वाले जो भी प्रैक्टिस एट है वो समय से मिल सकेंगे मिलते हैं अपनी नेक्ट वीडियो में नेक्ट सेशन के साथ अतकली गुड़ बाई जैहिंद बंदे मात्रम